नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बाग करेंगे डियलेट एक्जाम 2022 लेटेश्ट अपडेट के बारे में तो आज हमारी तारीक हो चुकी है 9 सितंबर 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की लेकिन इस समय के पहले बड़ी अपडेट हम आपके सामें रखते हैं जी आँ दोस्तों जूरियर हाइस्कूल सिचक बरती 2021 परिच्छा की जो अपडेट है अभ्यर्थियो को दर्सा दिया था अनुपस्तित अब उत्तीड जी आँ दोस्तों कुछ बड़ी अपडेट से जो परिच्छा निम्यक प्राधिकारी कार्याले का गेर कर पुना परिच्छा की मांग की है पूरी अपडेट हम इस वीडियो में दोस्तों देखने वाले हैं वीडियो का आपक सुरूत लेके अंतर तक देखिएगा क्योंकि सिचक बरती में आशकल बड़ी बड़ी धांदलिय या सामने आ रही है एक और बड़ी कबर है जरा देखिए समूग की साथ हजार से अधिक भरती अफ़स गई है आरचण के नए फार्मूले से पेच है पदों पर फिर से होगा निर्दारण उसके बाद एक और अपडेट आ रही है कि अनुदेशकों के मांदे मामले में सुन तो मतलब बैक पेपर दोस्तों जब होगा अक्टूबर या नॉम्बर में तब सभी बच्चे तयार रहें पेपर देने के लिए हैं ठीक है हर एक विसे का पेपर होगा आठ के आठ सब्जेट का पेपर होगा तयारी शुरू कर दीजे उसके बाद देख सकते हैं यह रही हम प्रत्या विदन फॉर्म जबा हो रहा है लगनों SCRD में जी या दोस्तों से रही हैं जैसे महले थे कि आप सब्सक्रेद सब्सक्राइब का लगए दो बार तीछ बार तीनो बहुत तो तीनो बार का अपको लगेगा रिजल्ड ठीक है उसके बाद दोस्ते ऐक लगेगा अप्लिकेशन आप सी आटी यह सब लिख देगे वहां या तो आप जाएए वहां पर बीडिस में काफी जादा हो रही है ठीक देखा देखी कर लेंगे सब भी काम हो जाएगा लेकिन पहुच कर अपना काम जरूर करा दीजे किसी के भरोसे मत कराईएगा सुची कर चलो सुलिद में दस बच्चों का हो गया तो दस बच्चों तो भाई यह जाए ना इससे अच्छा ही एक दो बच्चे चले जा है ठीक है सभी का पैसा एकत्र करके आज जो भी और आपको बता दिए बिल्कुल फ्री हो रहे हैं या पर कोई पैसा आप पर लगे का नहीं ठीक है जो प्रत्य अबेदन का फार्म है यह बिल्कुल फ्री है एक भी रुपय नहीं चार्ज हो रहा है तो एक एक करके दोस्तों आज की तमाम बड़ी अब्डेट को भी इस वीडियो में देखेंगे यूपी टेट की सीटेट की सुपर टेट के हर एक अब्डेट को देखेंगे जलदी समाबत होने वाली तो अगर आप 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 आपना चाते तो जलद जल आवेदन कर दिजे फेल शात्रों के लिए बड़ी कबर को मिड़ी वीडियो में देखेंगे बीएट वर्सिस ब्स टीसी या बीटीसी सुपरीम को डिच और को देखेंगे कि EWS आरचट पर सुनवाई के मुद्देत है ये चार मुद्दे बनेंगे फैतले का आधार जी हाँ दोस्तों हर जगे इससे में बड़ी बड़ी अफडेट्स निकल कर आ रही है कोई भी ख़बर आपसे छूटने ना पाया आप देख सकते कि पूरिस बर्ती 2021 कि ST कोटी की सीट पर भरती ने सामान ने OBC अब्रेट्स के चैन को हाई कोट में चुनाओती दे दे गए जी हाँ दोस्तों मतलब आरचट गोटाला देखने को मिल रहा है और आरचट पर सुनवाई भी हो रही है एके करके दोस्तों आज के तमाम बड़ी अब्रेट को हम आपके सामदे पहले रखते हैं ठीके इसलिए दोस्तों आप लोगो हर दिन के हर एक अब्रेट को देखा करिए जो कि आपके काम की है वीडियो को अधिक साधिक अपने दोस्तों के साथ सेयर करिएगा क्योंकि देखिए जब नई सिच्छाक बर्ती के लिए अबेदन की प्रक्रिया शुरू होगी तो 99,000 सिच्छाक बर्ती को यादर करिएगा क्योंकि 99,000 सिच्छाक बर्ती में 6,800 सीटों पर आरचण गोटाला हुआ है नुकसान हुआ तो OBC के टेगरी के चात्रों का और SC के टेगरी के चात्रों का तो भईया आप लोग अपना अरचण का विद्यान दीजे नहीं तो आपका हक कोई और लेकर चले आएगा सोचिए आज 6,800 सीटों पर जो नई चैन सोची थी अभी तक जारी तो हो गई है लेकिन युक्तिवी पत्र नहीं मिला फायदा किया किसको हुआ 6,800 जनरल के टेगरी के चात्रों को बच्चों का फायदा हुआ OBC और SC के टेगरी के चात्रों के जो बच्चे थे उनका नुकसान होके जनरल के टेगरी के चात्रों का फायदा कराया किसने सरकार है अब इस अब्डेट को जड़ा देखिए असास की साहता प्राप्त एड़ेट जूनियर हाइज स्कूल सिचक बर्थी परीचा 2021 के संसोधित परिडाम में इसमें होई ठीक है अधेर करदी को वेब परदा कर दिया गया है तो ये सब दोस्तों बाते एक बात आपको बता दे इस वेकेंसी में टोटल 504 पद सायक अध्यापक के हैं 390 पद हैं प्रदाना अध्यापक के ठीक है गरपट गोटाला की बात जड़ेट को भी देखते हैं जूनियर हाई स्कूल में सिच्चक बरती का संसोधित पर रिडाम जारी होने के बाद अभेर्टियों ने नंबर कम होने और फेल किये जाने पर आपत्ती जताई है यूवा मंच के नेतत्र में ब्रसपतिवार को छात्रों ने सच्ची परिच्चा निमक परादिकारी कार्याले का गिराव किया और पुना परिच्चा कराने की मांग की यूवा मंच के अद्यच अनिल सिंग ने कहा कि परिच्चा निमक परादिकारी कार्याले यूवा के भविस्य के साथ खिलवार कर रहा है पूरू में जो छात्र पास वेते हैं संसोधी परिडा में उन्हें इन्वैलिड सिरीज बता कर फेल कर दिया गया इतना ही नहीं कई ऐसे छात्र भी हैं जिनके नमबर कम हो गए उत्तर कुँझी से मिलान करने पर अधिक अंकार है कहा कि जब टेट में गर्बडी हो सकती है तो जुनिर एड़ेट सिछक बरती में भी इसमें इंकार नहीं किया जा सकता जादा तर चात्र अब एड़ेट जूनियर सिच्छक भरती का पुना परिच्छा कराने की मांग कर रहे हैं यूआ मंचने मुख मंत्री को पत्र लिखकर सभी अनिमित्ताओं को संग्यान में लाने एवं पुना परिच्छा कराने की मांग की है तो दोस्तों आप देख सकते हैं क्या परिच्छा रद होगी क्या पेपर दुबारा से होगा जो भी अपडेट निकल कराएगी हर एक अपडेट हम आप तक पहुचाते रहेंगे ठीक है तो आप दोस्तों देख सकते हैं कि आज कल क्या होता है पहले पेपर होता है एक साल में पहले तुरंत रिजल्ट आगा उसके एक साल बाद पुना मतलब दुबारा मतलब रिवाइज रिजल्ट आता है उसके बाद बच्चे मांग करते कि नहीं अब पेपर दुबारा होना चाहिए तो गाई साफ लोग भी नई सिच्छक भरती के इतजार कर रहें तो भी यह जरा रखेगा इस अपडेट को जरा देखिए आरच्चड के नए फार्मूले से समूगा की साथ अजार से अधिक पदो पर भरतियां फति हुई हैं उत्तर प्रदेश अधिनस्त सेवा चैन आयोग अब विभागों को बुलाकर आरच्चड की ब्योस्ता के अनुसार पदो का नि 27,000 से जादा अनुदेशकों को 17,000 पे मान दे देने के आदेश के खिलाब राज्य सरकार की विशेश अपील पर भहत पूरी होने के बाद नेड़े सुरच्चित कर लिया हैं मामले की सुनवाई मुक्या नयमूर्थी राजेश बिंदल और नयमूर्थी जेजे मुनियर की पूरा मामला है हर एक अप्डेट हम आप तक पहुंचाते रहते हैं ताकि कोई भी खबर आपसे छूटे नहीं परिच्चा की डेट सीट से लेकर रिजल्ट की हर एक अप्डेट आपको मिलती है डीलेड रिजल्ट.com वेबसाइट की जानकारी परिच्चा की डेट सीट की जानकारी ठीक है और उसके बाद दोस्तों जो नोट से हमारे फस्समेश्टर सेकेंड समेश्टर ठर्ड और फोर्ट सारे वीडियोस की लिंक आपको यहां पर मिल जाते हैं मतलब पढ़ाई आपकी ठीक हो जाती है आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ती सिच्चा मिन्स्त्रों का मान दे बढ़ा कर 40,000 पर किया जाने की मांग मतलब जो भी दोस्तों अपडेट आती है अपडेट हम आप सक पहुचाते रहते हैं उरानी पेंजन को लेकर भी दोस्तों अभी तक कुछ हो नहीं पाया उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश मादमिक निदेशक कार्याले के समझ विबिन मांगों को लेकर प्रदर्शन किया और प्रदर्शन करने वाले सिचकों ने सयुक्त सिच्छा निदेशक को मुख्य मंत्री को सम्भोधित 12 सुत्री मांग पत्र भी दिया ठीक है बगया मांग होती रहती लेकिन हो कुछ नहीं आप अदालत यह भी तैक करेगी कि क्या समिदान 193 संदोतन अधिनियम के जरिये राज्यों को इस प्रकार के विश्यद प्रावधान करने के मंजूरी देकर समिदान की मूल सरचना के सिद्धान का उलंगन किया गया है अत्वा नहीं सुनवाई 13 सितंबर से सुरू होगी है जिया दोस एक बड़ी अपडेट यहां से पी निकल कर आएगी जल्द ही अपडेट आएगी हर एक अपडेट पर आप लोग की नजर होनी चाहिए इलाबाद हाई कोट ने उत्तर प्रदेश कुलिस कूप निरिचक सिपाई बर्ती दो जार इकित में स्टी कोटे की सीट पर सामाने और OBC अबेटियों के चैन के मामले में यूपी सरकार और पुलिस बर्ती बोड से जवाब तलब किया है कोट ने मामले में यूपी सरकार और पुलिस बरती बोट को छे सप्ता में जवाब दाखिल करने को कहा है पवन कुमार भारती तता अन्निकियोर से दाखिली आज का पन्यामोरती निरच तिवारी की पीट सुनवाई कर रहे थी तो दोस्तों आप देख सकते हैं आरचड घोटाला जो सबसे खतरनाग घोटाला होता है जिए दोस्तों जब बच्चे एडमिसन लेते, सैयारी करते हैं तो आरचड की बेस पर एडमिसन होता है ठीक है आवेधन की प्रक्रिया है दोस्तों जल्द ही सुरू होगी और आपको बता दे इसी महीन ने उमीदे के ओफिशल नोटिस्फिकेशन जारी कर दिया जाएगा ठीक है बाकी जो मारा डियलेट का एक्जाम डेट सीट है जो कब तक पेपर हो सकता है अक्टूबर उसके बाद ही पेपर सुरू हो पाता है फिर मिलते हैं स्टे कनेक्टेड हैव नाइस डेट